नमस्कार, lead India publishers association में आपका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। पत्रकार की ताकत क्या होती है? एक पत्रकार की सबसे बड़ी ताकत होती है उसके न्यूज़ सोर्स, क्योंकि जो भी खबर वो फील्ड में या फिर कहीं किसी मंत्रालय से या किसी सरकारी दफ्तर से वो लेकर आता है, वो अपने सोर्सेज के थ्रू उस न्यूज़ को कलेक्ट करता है। कुछ न्यूज़ होती हैं जो कॉमनली सार्वजनिक होती हैं, जो सब जानते हैं। मान लीजिए कोई एक्सीडेंट हुआ, वहाँ घटना घटी, तो उससे पूछा गया कि घटना कैसे घटी, पुलिस ने उसमें अपनी बाइट दी, उसके बाद यदि पीड़ित को अस्पताल में भर्ती कराया गया, उसके साथ क्या हुआ। तो ये कुछ घटना है जो एकदम विजिबल है। लेकिन कुछ घटनाएं होती हैं जो कि इन्वेस्टिगेटेड जर्नलिज्म के द्वारा ही आपके सामने आती हैं। जैसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, आजकल जो है शराब घोटाले पे दिल्ली सरकार घिरी हुई है। इसी तरह के बहुत सारे घोटाले होते हैं जिनमें पत्रकारों का बहुत बड़ा रोल होता है उन खबरों को सामने लाने का। तो वो किस तरह लाते हैं, उनके पास में उनके न्यूज़ सोर्स होते हैं। तो अक्सर क्या होता है, जब आप फील्ड में कवरेज करते हैं तो जिस फैक्ट के आधार पर आपने वो न्यूज़ को पब्लिक किया तो उसके ऊपर ही कुछ लोग क्वेश्चन कर देते हैं। तो अक्सर पुलिस आपसे पूछती है कि इस खबर को आपने क्यों ब्रेक किया, या फिर हो सकता है जिसके खिलाफ आपने खबर की हो वो ही आपके ऊपर मानहानि का दावा कर दे। तो ऐसे में क्या होता है, आपको उससे संबंधित डॉक्यूमेंट्स या फिर विजुअल्स, वो सबूत आपको वहां पर प्रोड्यूस करने होते हैं और ये बताना होता है कि आपने जो खबर की वो इन तथ्यों के आधार पर की। तो इससे पत्रकार सेफ हो जाता है। अब लेकिन ऐसे में ही एक सवाल उठता है कि वो पूछते हैं कि ये खबर आपको मिली कहाँ से, तो इसको कहते हैं न्यूज़ सोर्स। तो लेकिन एक बहुत बड़ा आपका राइट है कि कोई भी आपको इस बात के लिए बाध्य नहीं कर सकता कि आपको अपना न्यूज़ सोर्स बताना पड़ेगा, क्योंकि न्यूज़ सोर्स जब आप बता देंगे तो अगली खबर ब्रेक करने का आपके पास कोई ऑप्शन ही नहीं रहेगा। तो ये आपका लीगल राइट है, एक पत्रकार का लीगल राइट है कि उसे न्यूज़ सोर्स बताने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। अब ये किस कानून के अंदर लिखा है ये बात भी जानना चाहिए। इसके लिए प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया का जो एक एक्ट है, PCI act 1978, उसकी सेक्शन 15(2 इसके अंदर साफ-साफ लिखा है कि किसी भी पत्रकार को उसका न्यूज़ सोर्स बताने के लिए कंपेल नहीं किया जा सकता, बाध्य नहीं किया जा सकता। पत्रकार संबंधित सबूतों को कोर्ट में पेश कर सकता है, अगर चाहे तो वो थाने में कर सकता है, पुलिस भी उसे मजबूर नहीं कर सकती, लेकिन ये उसका पूरा राइट है कि वो अपने न्यूज़ सोर्स को उजागर नहीं करेगा। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा। अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।